क्या nord 2 हो सकता है BLAST? मित्रों आज के video में यहाँ पे हम इसका टेस्ट करने वाले हैं। Extreme Heating Test मैं इसके ऊपर करके देखने वाला हूँ कि क्या लिटरली यहाँ पे ये BLAST हो सकता है। पास्ट कुछ दिनों में या जब से लॉन्च हुआ है nord 2, आपने देखा होगा काफ़ी सारी न्यूज़ आई हैं। स्टार्टिंग में तो एक दो आई थी यार, उसमें ट्विटर पे लोगों ने ट्वीट करा, गायब हो गया वो अकाउंट ही, क्योंकि अकाउंट भी मेरे हिसाब से स्पैम वाला था, सिर्फ यही ट्वीट करने के लिए क्रिएट किया हुआ था। अभी रिसेंटली यार एक महीना या मैं कहूँगा हफ्ता दस दिन पहले फिर से एक ट्वीट आया जो कि एक लॉयर का था। अब उनने यार बोल तो दिया कि हमारा nord 2 blast हो गया है, लेकिन किस कंडीशन में है, मोबाइल कहाँ है, चेक कराने के लिए उस चीज़ के लिए कोई भी आगे नहीं आया। यहाँ पे यार देखो मैं कंफर्म तो नहीं कर सकता कि ये चीज़ें असली है कि नहीं नकली है, लेकिन मेरे पास nord 2 है और मैं अपने फ़ोन के ऊपर यही EXTREME TEST करने वाला हूँ ना। देखो अब BLAST कब होता है कि यार जब आपको या तो पोक कर दो बैटरी के अंदर तो बैटरी वहां पे BLAST हो जाती है कोई मेटल से पोक करने पे, या आपका फ़ोन इतना ज़्यादा EXTREME हीट हो जाए नॉर्मल कंडीशन में ही जिससे वो यार ऑटोमेटिकली BLAST हो जाए। क्या ऐसा कुछ हो सकता है nord 2 के साथ? आज मैं अपने फ़ोन के ऊपर करके आपको दिखाने वाला हूं, ताकि अगर आपको कोई बाइंग डिसीजन है, कोई अगर आपको दुविधा है तो वहां पे आपको सॉल्यूशन मिल जाए। तो चलो यार बिना टाइम गवाए चलते हैं यहाँ पे nord 2 के ऊपर करके दिखाता हूँ आपको EXTREME HEATING TEST latest update के बाद जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। उससे पहले भी तो आपने नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब तो बस कहूंगा नीचे रेड कलर वाला बटन अगर दिख रहा है तो दबा दो, और अगर आपको video पसंद आती है तो LIKE जरूर से कर देना। बाकी हाँ यार ये कोई रिव्यू यूनिट नहीं है, जैसे कि आपको पता है मैं खुद ही खरीदता हूँ, खुद ही रिव्यू बनाता हूँ, तो LIKE करोगे SHARE करोगे तो काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं बात कर लूँ कुछ कंडीशन में, कौन से कंडीशन में मैंने इसको रखा हुआ है। सबसे पहले बात कर लूँ तो इसकी मैक्स ब्राइटनेस मैंने कहाँ पे करके रखी हुई है, वाईफाई ऑन है, ब्लूटूथ ऑन है, लोकेशन भी यहाँ पे ऑन आपको देखने को मिलेगी। बाकी यार यहाँ पे जो देखोगे जो लाइटिंग वगैरह दिख रही है, यानी मेरी स्टूडियो की लाइटिंग भी ऑन है, और वो लाइटिंग ऑन करके काफी ज्यादा टेम्परेचर इंक्रीज ऑलरेडी हो जाता है। अगर मैं यहाँ पे आपको फ्रंट का टेम्परेचर दिखाऊंगा तो 31.5 डिग्री आपको नॉर्मली अभी देखने को मिलेगा। फ्रंट और बैक का ऑलमोस्ट सिमिलर है, फ्रंट थोड़ा सा ज्यादा हीट करता है, ये चीज मैंने यहाँ पे देखी है। बाकी यार इसकी बैटरी अभी 55% तक ही चार्ज है और हम इसको चार्ज में लगा के टेस्ट करेंगे। जी हाँ, ऐसा वैसा नहीं, चार्ज में लगा के टेस्ट करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे यार चार्जर को कनेक्ट कर लेते हैं, इवन जो इसका बैक कवर है उसको भी लगा रखेंगे ताकि यार टोटल फुल टू तो पता चले कि किस कंडीशन में कैसा होगा। सबसे पहले यहाँ पे यार स्टार्ट करते हैं सीपीयू थ्रॉटलिंग को यहाँ पे हम टेस्ट करने वाले हैं, और मेरे हिसाब से सीपीयू थ्रॉटलिंग एक सबसे अच्छा माध्यम है जिसकी वजह से हम टेस्ट कर सकते हैं कि कितना हीट करता है। बहुत ही ज्यादा प्रेशर आपके फोन के ऊपर डालता है। तो स्टार्ट करते हैं इसको हीटिंग टेस्ट को। यहाँ पे यार सबसे पहले इसको 10 मिनट बाद देखते हैं कि कितना टेम्परेचर इसका देखने के लिए मिलता है। हाँ तो गाइस 10 मिनट यहाँ पे हो गए हैं कंप्लीट। अगर बात करूं टेम्परेचर की तो यहाँ पे अब भी ऑलमोस्ट 44 से 45 डिग्री के बीच में यहाँ पे टेम्परेचर है। अब यहाँ पे ये टेम्परेचर मैं कहूंगा नॉर्मल है। सीपीयू थ्रॉटलिंग जब इतनी लाइटिंग कंडीशन में और बैकग्राउंड बस एक पंखा वो भी धीमे चल रहा हो तो इतना टेम्परेचर रहता ही है। सिमिलर रिजल्ट मैंने Realme X7 Max के साथ भी देखा था, वही 44 45 तक ही यहाँ पे आता है। तो और थोड़ा वेट करते हैं, इसको चलते हैं आधी घंटे तक देखते हैं उसके बाद कितना होगा।
All right all right all right तो हाफ एन आवर यहाँ पे ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है। अगर टेम्परेचर यहाँ पे देखूं तो 47.5 डिग्री तक मैक्स यहाँ पे चला गया है। ये चीज़ मुझे थोड़ी सी शॉकिंग लगी, हालांकि मैं इसको एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, लेकिन अगर आप देखोगे 30 मिनट होने वाले हैं सीपीयू थ्रॉटलिंग को, जब आपको देखने को मिला कि 10 मिनट में ही 45 तक टच कर लिया है, उसके बाद 15 मिनट और देखोगे तो बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुआ। मैं सोच रहा था कहीं 50 डिग्री जाके फट उठ ना जाए, लेकिन नहीं यार, 47.5 डिग्री तक गया है। हालांकि ये मैं नहीं कहूंगा कि यार ये टेम्परेचर बहुत ही कंट्रोल में है, ओवर हीट ऑफ कोर्स यहाँ पे आपको देखने को मिली है, लेकिन आप कंडीशन भी देखो कि कौन से कंडीशन में यहाँ पे ओवर हीट हुई है। चार्जिंग लगी हुई है, बैक कवर लगा हुआ है, स्टूडियो लाइटिंग मेरी यहाँ पे ऑन है, तो उसके बाद जाने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ये 47.5 डिग्री तक गया है। इवन अभी मैं इसको हाथ में होल्ड करके रख सकता हूँ, इतनी कोई दिक्कत मुझे नहीं है कि मैं हाथ में होल्ड ना कर पाऊँ। और अगर मैं इसको ऐप द्वारा आपको दिखाऊंगा इसकी इंटरनल जो है तो उसमें 45.5 ही शो कर रहा है, मेरे हीट गन से यहाँ पे 47.5 यहाँ पे शो कर रहा था। जल्दी से यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, 10 मिनट एक बार बीजीएमआई हाईएस्ट सेटिंग में खेल के आपको दिखाता हूँ कि उसके बाद कितना यहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज होता है। ओके, सो 10 मिनट यहाँ पे यार बीजीएमआई मैंने खेला तो उसके बाद तो टेम्परेचर डाउन हो गया 41 से 42 तक यहाँ पे रह गया, तो ये टेम्परेचर यहाँ पे थोड़ा सा डिक्रीज हो गया है। मतलब सीपीयू थ्रॉटलिंग देखोगे काफी धमाकेदार रहा है। बाकी यार अब एक घंटा पूरा कंप्लीट ही कर लेते हैं, तो यहाँ पे हम डायरेक्टली एंतुतु को लगातार रन करते रहेंगे जब तक एक घंटा कंप्लीट ना हो जाए। देखते हैं उस टाइम पे कितना टेम्परेचर यहाँ पे ये इंक्रीज होता है। बाकी एक घंटे बाद आप लगातार देखोगे तो एंतुतु का स्कोर यहाँ पे 45 से 46 के आसपास यहाँ पे आपको बीच में देखने के लिए मिल गया है। उतना ऊपर नहीं गया, 47 के पार नहीं गया, 46 तक ही यहाँ पे मेंटेन रहा है। बाकी यार मैं कहूँगा कि जो लेटेस्ट अपडेट है I think उसके बाद से थोड़ा हीट होना ये और शुरू हो चुका है। एक चीज़ और मैंने नोटिस करी है कि यहाँ पे इसका बैक इतना ज़्यादा हीट नहीं होता है, हीट होता है इसका फ्रंट, ये अपर एरिया यहाँ पे जो स्क्रीन आपको देखने के लिए मिलती है उस एरिया में ये थोड़ा सा हीट होता है। लेकिन क्या मेरा <laughs> BLAST हुआ भैया, अपने सामने ही देख सकते हो, ऐसा कुछ भी BLAST नहीं हुआ। और जब तक आप अपने फ़ोन को यूज़ ना करो तब तक I don't think कि यहाँ पे कुछ BLAST हो रहा है, क्योंकि अभी तक तो मेरे हाथ में है, BLAST तो नहीं हुआ। अभी आपके सामने मैंने इसका ऊपर Extreme Heating Test जो मैं कहूँगा वो करके दिखाया है, तब भी ये अभी तक कुछ भी नहीं हुआ, सही सलामत यहाँ पे खड़ा हुआ है, देख सकते हो आप ही। बाकी यार क्या न्यूज़ है, कैसा चल रहा है, I don't know यार उस कंडीशन के बारे में क्या कहूँ, लेकिन यहाँ पे मुझे टेस्ट करना था कि यार ऐसे ओवर हीट करते हैं तो क्या लिटरली BLAST हो सकता है।
अभी तक तो नहीं हुआ है। और normal day to day use में तो ये हीट भी नहीं होता है। ये एक्सट्रीम कंडीशन जब मैंने यहाँ पे करी है ना, उसके बाद जाके ये हीट हुआ है। सो I don't think कि यार आपको इतना ज़्यादा चिंता करने की फ़िलहाल के लिए ज़रूरत है। अगर ये 50 चला जाता तो मैं लिटरली शॉक हो जाता कि यार ये तो जाने वाला है, लेकिन इतना नहीं हुआ है। लिटरली मैं इसको डेली यूज़ कर रहा हूँ। अब यार ये नहीं हो रहा है तो मैं आपको कैसे बता दूं कि यहाँ पे BLAST हो गया। बाकी आपका ऊपर डिसीजन है, बस मेरा यही मोटिव था आपकी आपको दिखा पाऊँ कि हीट कितना होता है एंड क्या लिटरली ये BLAST हो पाता है कि नहीं हो पाता है। I hope आपको video पसंद आई होगी। आइए तो लाइक करना, शेयर करना। मिलता हूँ नई video में। Till then take care, bye bye.